सश्रियकाल नमस्ते सलाम जी सारयान। एहगेजी अलसी और जप्ण आलसी निया पिन्नीया वणाओंगे। एक होवय गूड़ इनना नुँ अप्ण मीक्स करके पिन्नीया वणाओंगे। सब तो पह्ला आप्ण आलसीनु हल्की हल्की सेक दोपर पुन्नागे। कि एनु अप्पां हरोस्ट करांगे पहला अलसी नू अपन यद्धा किल्लो अलसी लेए ते होना अद्धा किल्लोई अपां गोड़ लमांगे ते एनु भी आपां हल्की हल्की सेग दोपर पिगुला मांगे थोड़ा जे अप्पाय दे विच्च पानी पामांगे इद्धर अप्पां हुन अपनी जुड़ी अलसी यह ठंडी होगी है ते नू अप्पां मिक्सर ग्राइंडर दे विच्च पीस लमांगे चंगी तरह पीस लमांगे नू इद्धर गुड़वी अपना पीगल गया आत्या पाय दे विच्च पामांगे खुआ खुआ पाके नू चंगी तरह मिक्स करांगे खुआ पैस करके पाय थोड़ा जो टेस्ट एदा चेंज हो जूगा वदिया लगूगा अर्सीधी जड़ पाहट थोड़ी जी हुन दिया ओवी काट जाओगी तरह दे नाली अपना एदे विच्च पाया दालचीनी कुट्टी भी दालचीनी दा पाउडर सांफ पाउडर आजांगे कालियां मिर्चा घ्रटी जीड़ी हन दे नव घरम हुं दिया तिसकर कदि तरह के अलसी है, अलसी डी यहिली शीने पीननीया जांगे यह वोली अपना बहुत कट मातरा आ विच करानों जροJo बहुत गुणकारी हुन दिया है अलसी जड़ा ओमेगा-3 fatty acid हुन्दानों बहुत ज्यादा मात्रा विचे हुन्दा है ति जीदे नाल बैड कोलेस्ट्रोल जड़े हुन्देन अपने कोलेस्ट्रोल भी काट देया है भजन भी काट दाए शुगर पेशेंट लई भी बहुत ज जोड़ेन हाट दिल्ली बहुत बढ़िया फाइदे मांद हुन्दी आलसी पर रेदी गरम तसीर होन करके थोड़े नुकसान भी हुन्दा है जिसकर के अपनू थोड़ी काट मात्रा विच जखाने जाई दिया अपनू बना मांगे दिया थे पिन्निया भी चोटे चोटे च बढ़ना नहीं है कि योगि जे अपन बड़ी पिन्नी बनावा के तो उन्नी फिर खात दी जाओगी अपनू डेली मतलब दो चार चम्मच तक पाँ जड़ी है गिया अलसी खा सकते हैं तसीर ही गर्म होन करके पानी भी अपन बद मात्रा विच पीना चाहिए था पास छोट तुसी वी जड़ूर कारोय बना के देखे वालसी दिया पिन्नी या बहुत गुणकारी होन दिया ने कमेंट कारके मैंने जड़ूर दस्यो कीनू कीनू पसांद ने ओके जी